नमस्कार, आदाब, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। करनाल में तीसरे दिन भी किसानों का प्रदर्शन जारी, SDM पर कार्रवाई की मांग। डेढ़ सौ से अधिक प्रतिष्ठित नागरिक जावेद अख्तर और naseeruddin शाह के समर्थन में उतरे। रसोई गैस की सब्सिडी में बयानवे प्रतिशत की कमी, सिलेंडर की कीमतों की वृद्धि डबल। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में तिरालीस हज़ार दो सौ अड़सठ नए मामले, तीन सौ अड़तीस मरीजों की मौत। 28 अगस्त के दिन करनाल में किसानों पर लाठीचार्ज करने का आदेश देने वाले भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस अधिकारी आयुष सिन्हा के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर किसानों का प्रदर्शन तीसरे दिन भी जारी है। किसानों ने अब सिंघू टिकरी की तरह ही करनाल में भी एक नया मोर्चा खोलने का ऐलान कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ दिल्ली बॉर्डर पर बैठे किसान भी अपने आंदोलन को मजबूत करने में लग गए हैं। वहीं सरकार का पक्षकार माने जाने माने जाने वाला किसान संगठन bhartiyakisansangh, जो सीधे तौर पर आरएसएस से जुड़ा हुआ है, उसने भी विवाद विवादित तीन कृषि कानूनों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और कल दिल्ली में प्रदर्शन किया। उन्होंने मोदी सरकार को किसान विरोधी बताते हुए कहा कि आज न्यूनतम समर्थन मूल्य एक भ्रम है। करनाल लघु सचिवालय पर बैठे प्रदर्शनकारी किसानों और जिला जिला के अधिकारियों के बीच एक और दौर की वार्ता बुधवार को भी विफल रही। इसके बाद प्रदर्शनकारियों ने कहा कि वह यहाँ जिला मुख्यालय के द्वारों पर भी द्वारों के बाहर भी डटे रहेंगे। करनाल में महापंचायत के बाद स्थानीय प्रशासन से बातचीत विफल रहने पर मंगलवार शाम को किसान लघु सचिवालय के प्रवेश द्वारों के बाहर बैठे रहे। किसानों ने वहीं अब दिन रात धरना लगा दिया है। करनाल के लघु सचिवालय को घेरे बैठे किसानों का गुस्सा बढ़ता ही जा रहा है। संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि सरकार ने किसानों का सिर फोड़ने का आदेश देने वाले SDM आयुष सिन्हा को तबादले के साथ प्रमोशन दे दिया है, जबकि उस पर मुकदमा चलना चाहिए। मोर्चे ने तुरंत आयुष सिन्हा को निलंबित करने की भी मांग की है। समाज के सभी क्षेत्रों से डेढ़ सौ से अधिक की संख्या में प्रख्यात नागरिकों के ने कवि और गीतकार जावेद अख्तर और अभिनेता naseeruddin शाह को डराने-धमकाने की राजनीति का विरोध किया है। अख्तर और शाह दोनों को ही taliban के संबंध में अपनी हालिया टिप्पणियों के लिए विभिन्न हलकों से आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। मंगलवार को नागरिकों के एक समूह द्वारा अख्तर के प्रति अपने पूर्ण समर्थन को व्यक्त करते हुए एक बयान में जारी किया गया है, जिन्होंने हाल ही में एनडीटीवी को दिए एक साक्षात्कार में कहा था कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस की आरएसएस भी taliban से पूरी तरह से भिन्न नहीं है। इसके बाद से उन्हें दक्षिणपंथी हिंदू समूहों के कोप का भाजन बनना पड़ रहा है।
बयान में कहा गया है कि हम उन्हें डराने धमकाने के प्रयासों की कड़ी निंदा करते हैं और अपने विचारों को व्यक्त करने के उनके अधिकार का समर्थन करते हैं। हम संघ परिवार से उन लोगों से पूरी तरह से असहमत हैं जिसका नेतृत्व एक भाजपा विधायक और उसकी वृहद परिवार से आने वाले अन्य तत्वों द्वारा किया जा रहा है और जिन्होंने दक्षिणपंथी वर्चस्ववादियों को लेकर बनी इस समझ पर आपत्ति जताई है, भले ही वह मुस्लिम हो या हिंदू। कंट्रोलर जनरल अकाउंट का कहना है कि वित्त वर्ष 2022 से 23 के शुरुआती चार महीने, यानी अप्रैल से जुलाई में केंद्र सरकार द्वारा रसोई गैस की सब्सिडी पर महज एक हज़ार दो सौ तैंतीस करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं, जबकि साल 2019 से 20 के वित्त वर्ष की इसी अवधि में रसोई गैस की सब्सिडी पर अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पचासी करोड़ रुपए खर्च किए गए थे। वहीं साल 2021 के वित्त वर्ष में ये कम होकर सोलह हज़ार चार सौ इकसठ करोड़ रुपए ही रह गई है और अब ये इससे भी कम होकर महज एक हज़ार दो सौ तैंतीस करोड़ रुपए हो गई है। ये पिछले साल दी गई सब्सिडी के मुकाबले बयानवे फ़ीसदी की कमी है। मई 2020 के बाद लोगों के खातों में सब्सिडी का पैसा नहीं पहुँचा है। यानी एक तरफ रसोई गैस की कीमत हर महीने पच्चीस रुपये से लेकर पचास रुपये तक बढ़ाई जा रही है और दूसरी तरफ सब्सिडी पर दिए जाने वाला पैसा पिछले साल से बंद कर दिया गया है। पिछले साल रसोई गैस की कीमत 580 के आसपास थी और इस साल हम, इस साल इस समय इसकी कीमत 900 रुपये से लेकर हज़ार रुपये प्रति सिलेंडर हो गई है। pradhanmantriujjwalayojana के मुताबिक गरीबी रेखा से नीचे रहने वाली महिलाओं को फ्री में गैस सिलेंडर दिया जाएगा और सब्सिडी रेट पर सिलेंडर में गैस भरने की सहूलियत दी जाएगी। सरकार ने दावा किया था कि इस योजना की वजह से भारत के पचानवे प्रतिशत लोगों तक गैस सिलेंडर पहुंच पा रहा है। भारत की बहुत बहुत बड़ी आबादी लकड़ी के चूल्हे पर खाना बनाने की मजबूरी से मुक्त हुई है। लेकिन अगर पिछले सात सालों में रसोई गैस की कीमतें बढ़कर दुगना हो गई हैं तो इस योजना से कितनी औरतों और परिवारों को लाभ पहुंचा होगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार 9 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के तिरालीस हज़ार दो सौ तिरसठ नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 338 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित चालीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में दो हज़ार तीन सौ अट्ठावन मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ इकतीस लाख उनतालीस हज़ार नौ सौ इक्यासी हो गई है, जिस जिनमें से अब तक चार लाख इकतालीस हज़ार सात सौ उनचास लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव चार आठ फीसदी यानी तीन करोड़ तेईस लाख चार हज़ार छः सौ अठारह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर अब एक दशमलव एक नौ फीसदी यानी तीन लाख तिरानवे हज़ार छः सौ चौदह हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक इकहत्तर करोड़ पैंसठ लाख सत्तानवे हज़ार चार सौ अट्ठाईस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से छियासी लाख इक्यावन हज़ार सात सौ एक वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।